नमस्कार दोस्तों, मैं rajendra tiwari आप सभी लोगों का मेरे चैनल jyotish mantraa में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के हमारी वीडियो का विषय है मकर सक्रांति। मकर सक्रांति क्या है, मकर सक्रांति हम क्यों मनाते हैं, इस वर्ष मकर सक्रांति कब मनाई जाएगी और मकर सक्रांति पर पूजा और स्नान करने का शुभ मुहूर्त क्या है, इन सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। मकर सक्रांति बना है दो शब्दों से मिलकर, मकर प्लस सक्रांति। तो पहले हम जानते हैं सक्रांति। सक्रांति जो होती है, सूर्य का राशि परिवर्तन ही सक्रांति कहलाता है। मतलब क्या होता है कि सूर्य हर साल बारह बार अपनी राशि परिवर्तित करता है, माने एक वर्ष में देखा जाए तो बारह सक्रांति आती है। तो सूर्य का एक राशि से दूसरी राशि में परिवर्तन या एक राशि से दूसरी राशि में गमन या कह सकते हैं संक्रमण ही सक्रांति कहलाता है। अब बात करते हैं हम मकर सक्रांति की। अब प्रश्न ये उठता है कि अगर साल में बारह बार सक्रांति आती है तो फिर मकर सक्रांति ही क्यों महत्वपूर्ण है या मकर सक्रांति को ही हम त्यौहार के रूप में क्यों मानते हैं, इसके पीछे क्या तथ्य है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वैज्ञानिक तथ्य की या वैज्ञानिक आधार की, या यूँ कह लें कि इसके पीछे वैज्ञानिक दृष्टिकोण क्या है। वैज्ञानिक दृष्टि से देखा जाए तो चौदह जनवरी से चौदह जून तक का जो समय होता है, यानी छः महीने का जो समय है, उस समय सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं वो सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और इस टाइम सूर्य की किरणों के नीचे बैठने से, यानी सूर्य की रोशनी में या सूर्य के नीचे बैठने से आपको मन की शांति मिलती है। और इस समय सूर्य से निकलने वाली जो हानिकारक किरणें हैं उनका असर पृथ्वी पर कम पड़ता है, जिसके कारण हमारी स्किन संबंधी जो डिसीज़ होती है या त्वचा संबंधी जो भी रोग होते हैं वो नहीं हो पाते। अब हम बात करते हैं इसके आध्यात्मिक पहलू की। अभी हमने बात की वैज्ञानिक पहलू की, अब हम बात करते हैं इसके आध्यात्मिक पहलू की, यानी आध्यात्मिक दृष्टिकोण की। तो जैसे ही सूर्य अपनी धनु राशि छोड़कर मकर राशि में प्रवेश करता है, उसी समय से सूर्य उत्तरायण हो जाते हैं। मतलब अब सूर्य की जो परिक्रमा है या परिभ्रमण है वो पूर्व से उत्तर होती हुई पश्चिम की तरफ होती है। और इससे जो पहले वाला समय होता है उसमें सूर्य दक्षिणायन होता है, यानी कि सूर्य का जो परिक्रमण है वो पूर्व दक्षिण से पश्चिम की तरफ जाता है। और शास्त्रों में ऐसा माना गया है कि जो सूर्य का उत्तरायण होता है वो देवता लोगों का दिन होता है, और जो सूर्य का दक्षिणायन होता है, यानी कि जो सिक्स मंथ वो वाले होते हैं, तो उसमें जो देवता लोग होते हैं वो सोते हैं, यानी उनकी रात्रि होती है। तो इससे सीधा सीधा संबंध है कि अगर आप किसी सोते हुए इंसान को कुछ भी पूजा करोगे तो शायद वो उतना उसको नहीं ले उस पूजा को, लेकिन अगर किसी जागते हुए देवता की पूजा करोगे या जागते हुए किसी भी भगवान की पूजा करोगे तो उसका असर ज़्यादा होता है। इसीलिए इन महीनों को यानी सूर्य के जो उत्तरायण है उसको शुभ माना जाता है और सारे शुभ काम इसी समय होते हैं। शास्त्रों में ऐसा भी वर्णित है, इसी दिन माँ गंगा भागीरथ के पीछे चलती हुई कपिल मुनि के आश्रम से होते हुए सागर में जाकर मिली थी और इसीलिए इस दिन यानी कि मकर संक्रांति के दिन गंगा में स्नान करने का बहुत महत्व है। एक और तथ्य है इसका कि इसी दिन से जो कुंभ मेला है यानी कुंभ स्नान है, उसका पहला स्नान मकर संक्रांति के दिन से शुरू होता है। तो ये थे उसके कुछ आध्यात्मिक तथ्य जिसके कारण हम मकर मकर संक्रांति को ही महत्वपूर्ण मानते हैं। अब हम बात करते हैं कि मकर संक्रांति कैसे मनाई जानी चाहिए या कैसे मनाते हैं। तो इसके लिए आप सुबह यानी प्रातःकाल उठकर तिल का उबटन लगाएं अपने शरीर पर और स्नान कर लें। और स्नान करने के लिए जो पानी आप यूज़ करें वो किसी पवित्र नदी का पानी इस्तेमाल करें या पवित्र तीर्थ के जल से आप नहाएं। अगर वो उपलब्ध नहीं है तो दूध और दही से भी आप स्नान कर सकते हैं। और अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते तो आप साधारण पानी लीजिए और उसमें सारे जो पवित्र नदियाँ हैं उनका नाम लेकर आप उनसे भी नहा सकते हैं। इसके बाद आप पूजा करें और दान दें। संक्रांति के दिन क्या नहीं करना चाहिए, ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो संक्रांति के दिन कदापि नहीं करना चाहिए। तो पहला है दांत मांजना यानी मंजन करना, ये वर्जित है। किसी भी प्रकार का वृक्ष या फसल को काटना वर्जित है, ये भी आप नहीं काट कर सकते। कठोर बोलना, अपशब्द बोलना, किसी की बुराई करना, ये भी इस दिन वर्जित है। वैसे तो ये काम किसी दिन भी नहीं करना चाहिए, लेकिन खासकर इस दिन तो बिल्कुल ना करें। भैंस तथा गाय का दूध निकालना भी वर्जित है इस दिन, और रति क्रिया भी आप इस दिन ना करें तो बेहतर होगा। तो चलिए, ये तो हो गई संक्रांति से जुड़ी कुछ बातें। अब हम बात करते हैं कि इस वर्ष संक्रांति किस दिन मनाई जाएगी।
इस वर्ष मकर सक्रांति 15 जनवरी बुधवार को मनाई जाएगी। वैसे तो हर साल सक्रांति 14 जनवरी को मनाई जाती है, लेकिन इस वर्ष सूर्य अपनी धनु राशि छोड़कर मकर राशि में जो प्रवेश कर रहे हैं वो 15 तारीख को कर रहे हैं, इसलिए भारत में सक्रांति 15 जनवरी को मनाई जाएगी।
अब हम बात करते हैं स्नान दान के लिए महत्वपूर्ण यानी शुभ मुहूर्त की।
तो संक्रांति स्नान करने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण समय होता है, जिसको हम महापुण्यकाल कहते हैं, वो सात बज के पंद्रह मिनट से नौ बज के तीन मिनट तक रहेगा। और दूसरा जो पुण्यकाल जिसको कहते हैं वो सात बज के उन्नीस मिनट से बारह बज के इकतीस मिनट तक रहेगा। अगर हम बात करते हैं संक्रांति स्नान काल की, तो प्रातः काल से शाम तक रहता है। इस बीच में आप कभी भी स्नान कर सकते हैं और दान भी कर सकते हैं।
इस टाइम अगर आप पूजा अर्चना या स्नान दान करें तो उसका विशेष महत्व होता है। तो चलिए, कैसा लगा आपको ये वीडियो और इसमें दी गई जानकारी? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे इस चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा।